Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको पैंट की कटिंग बताऊंगी और साथ ही साथ पैंट के लिए कौन कौन से मेजरमेंट्स चाहिए और उनको कैसे हमें लेना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो सबसे पहला मेजरमेंट जो हमें लेना है वो लेना है कमर का। तो जहाँ पर भी आपको पैंट पहननी है आप वहाँ का मेजरमेंट ले लीजिए। तो इस तरह से देखिए पूरी कमर में गोलाई में आप इंच टेप को रखिए और इसको मेजर करिए। मेरे उसमें कमर जो है 28 इंच की आ रही है, तो 28 इंच का मेरा कमर का मेजरमेंट आ गया है। अब दूसरा मेजरमेंट हमें लेना है हिप राउंड का। तो यहाँ पर आपको अपने हिप राउंड का मेजरमेंट लेना है। तो इंच टेप को इस तरह से पूरी गोलाई में आप रखिए और यहाँ पर जितना भी आएगा वो आपका हिप राउंड होगा। मेरे मेजरमेंट में हिप राउंड आ रहा है 36 इंच। थर्ड मेजरमेंट हमें लेना है एंकल राउंड का, यानी कि मोरी के लिए। तो यहाँ पर हमें इसको मेजर करना है मोरी के लिए। तो उसके लिए आप पाँव को इस तरह से आप ऊपर को उठा लीजिए, ऐसे करके हमें फोल्ड करना है पाँव को और एड़ी को मिलाते हुए हमें इसका मेजरमेंट लेना है। तो इंच टेप को आप इस तरह से एड़ी के वहां पर से पूरी गोलाई में आप इसको मेजर करें और ये देखिए इस तरह से हमें मेजर करना है। और ये मेरे मेजरमेंट में साढ़े दस इंच का लगभग आ रहा है। हमें एंकल राउंड या फिर मोरी के लिए इसी तरह से मेजरमेंट लेना है ताकि पैंट को पहनते टाइम हमारा पाँव उसमें फंस ना जाए मोरी की तरफ से, इसलिए हम इसी तरह से इसमें मेजरमेंट लेते हैं। तो आप भी अपना मेजरमेंट लेके इसको नोट कर लें। अब चौथा मेजरमेंट हमें लेना है अपने घुटने का। तो घुटने से थोड़ा सा ऊपर पे हम इसको मेजर करेंगे। जैसे कि देखिए ये मेरा घुटना है, इससे थोड़ा सा एक इंच ऊपर पे करीब मैं इंच टेप को इस तरह से गोलाई में रख रही हूँ। इसका जो मेजरमेंट है ध्यान दीजिए, ऐसे पाँव सीधा नहीं होना चाहिए। हमें क्या करना है, पाँव को थोड़ा सा फोल्ड कर देना है इस तरह से। देखिए आपने पाँव को फोल्ड किया और फिर यहाँ पर घुटने के ऊपर पे जितना भी आपका मेजरमेंट आया उसको नोट कर लें। मेरे उसमें ये 16 इंच का आ रहा है। तो देखिए इस तरह से हमने फोल्ड किया पाँव को और इसको मेजर कर लिया। तो आप जब पाँव को नीचे को करेंगे तो देखेंगे, देखिए एक या दो इंच करीब यहाँ पर हमारा थोड़ा सा गैप आ गया है। तो घुटने की तरफ से थोड़ा सा लूज होना चाहिए। अब आखिरी जो मेजरमेंट हमें लेना है वो लेना है पैंट की लेंथ के लिए। तो जहां पर भी आपको पैंट पहननी है आप इंच टेप का एक सिरा वहां पर रखिए और इसकी लेंथ मेजर कर लीजिए। तो जितनी भी आपको पैंट की लेंथ चाहिए आप उतनी रख सकते हैं। मैं पैंट की लेंथ जहां तक मेरी जीन्स है मैं उतनी पैंट की लेंथ ले रही हूँ। तो ये मेरे उसमें 34 इंच की है, तो 34 इंच का मैं पैंट की लेंथ रखूंगी। तो सभी मेजरमेंट्स पूरे हो चुके हैं और अब हमें इसकी कपड़े में कटिंग करनी है। उसके लिए मैंने 2 meter cotton का कपड़ा लिया है और इस कपड़े की विड्थ है 44 इंचेस। मैंने ये कपड़ा फैला के रख लिया है और इसको मैंने इस तरह से विड्थ वाइज फोल्ड किया है। तो देखिए यहाँ से ओपन वाली साइड है और यहाँ से फोल्डेड वाली साइड है और ये कपड़े की लेंथ है। देखिए इस तरह से लेंथ है। यहाँ को पूरा 2 मीटर का कपड़ा मैंने रख रखा है और यहाँ पर मैंने सिंपल 2 फोल्ड में कपड़ा रखा हुआ है क्योंकि जो कटिंग है वो मैं पहले फ्रंट पार्ट की करूंगी, इसके लिए मैंने सिर्फ 2 फोल्ड में कपड़ा रखा है। अब मैं पहले इसकी लेंथ के लिए आपको निशान लगाना बता देती हूँ।
तो सबसे पहले मैंने ऊपर पे यानी कि यहाँ पे ओपन साइड जो है यहाँ पर मैंने दो इंच का मार्जिन लिया है और ये कैसे लेना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए जितना भी आप इसमें इलास्टिक लगाने वाले हैं उस इलास्टिक से आधा इंच ज़्यादा हमें लेना है। जैसे कि मेरा इलास्टिक की जो चौड़ाई है वो है डेढ़ इंच की और उसमें आधा इंच एक्स्ट्रा लिया तो दो इंच का आया, तो इसलिए मैंने यहाँ पर दो इंच का यहाँ पे एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। तो जितना भी आपका मेजरमेंट आए आप उतना यहाँ पे मार्जिन ले लें। और अब इसके बाद यहाँ से नीचे को हमें पैंट की लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो जितनी भी पैंट की लेंथ है आप उतने पे मार्क कर लें। तो मेरे इसमें पैंट की जो लेंथ थी वो थी 34 इंच की, तो 34 इंच पे मैंने यहाँ पर इस तरह से एक स्ट्रेट लाइन खींच ली है। तो ये इतना हमारी पैंट की रेडी नाप आएगी देखिए। और इसके नीचे पे मैंने दो इंच का मार्जिन लिया है, नीचे से जो मोहरी वाला हिस्सा है उसको डबल फोल्ड करने के लिए। तो दो इंच का मार्जिन आप भी ले लें। यहाँ पर मार्जिन लेके मैंने इसको भी स्ट्रेट कर दिया है। तो देखिए ऊपर दो इंच मैंने बेल्ट के लिए लिया, उसके नीचे पैंट की लेंथ के लिए निशान लगाया और फिर नीचे से दो इंच यहाँ पर डबल फोल्ड करने के लिए लिया। अब ये जो ओपन वाली साइड है यहाँ से अंदर को हम मेजरमेंट लेंगे, तो उसके लिए पहले मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देती हूँ। तो देखिए यहाँ पर अब हमें कमर के लिए निशान लगाना है। यहाँ पर कमर की जगह हम हिप का मेजरमेंट लेंगे। तो जितना भी आपका हिप राउंड आया है आप उसको चार से डिवाइड करें और उसमें एक इंच की लूजिंग ऐड करें, यानी कि वन इंच की। कि मेरे मेजरमेंट में हिप राउंड है 36 इंच, उसको मैंने चार से डिवाइड किया तो आया नौ इंच और एक इंच की एक्स्ट्रा लूजिंग ऐड करी तो आया दस इंच। तो दस इंच पे मैंने यहाँ पर निशान लगाया। तो अब हम आसन के लिए निशान लगाते हैं। तो यहाँ से नीचे को आसन का मेजरमेंट लेना है। तो आसन निकालने का फॉर्मूला है, जितना भी आपका हिप राउंड आएगा आप उसको चार से डिवाइड करें और उसमें दो इंच की लूजिंग ऐड करें। जैसे कि मेरे मेजरमेंट में हिप राउंड है 36 इंच, उसको चार से डिवाइड किया और दो इंच की लूजिंग ऐड करी तो आया 11 इंच। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर 11 इंच पे निशान लगाया है। अब इन दोनों पॉइंट्स को हमें यहाँ पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। यहाँ पर एक चीज का ध्यान देना है, जो हम मेजरमेंट लेंगे वो यहाँ से नीचे को लेंगे, ऊपर का जो दो इंच का मार्जिन है उसको इंक्लूड नहीं करना है। देखिए मैंने मेजरमेंट जो आसन का लिया था वो यहाँ से इस तरह से 11 इंच पे लिया था, तो दो इंच का ऊपर मार्जिन को मैंने इंक्लूड नहीं किया हुआ है, तो आपको भी इस बात का ध्यान देना है। अब यहाँ पर हमें क्रॉच कर्व के लिए निशान लगाना है। अगर आप अंदाजे से निशान लगाना चाहते हैं तो स्मॉल साइज यानी कि 36 हिप राउंड तक आप इसको दो इंच का रख सकते हैं और लार्ज साइज के लिए यानी कि 38 hip round, 40 hip round, 42 इन सब के लिए आप इसको ढाई इंच का बढ़ाएं यानी कि 2.5 इंच का। और इसका फॉर्मूले से अगर आपको निकालना है तो फॉर्मूला मैं आपको थोड़ी देर में बताती हूँ। तो मेरा ये 36 हिप राउंड के लिए है यानी कि स्मॉल साइज के लिए है, तो मैं यहाँ पर से दो इंच का बढ़ा रही हूँ। तो आसन वाले पॉइंट से आगे को मैंने दो इंच पे यहाँ पे निशान लगाया और इसको आसन वाली लाइन पे स्ट्रेट लाइन से हमने ज्वाइन कर देना है।
अब अगर आपको इसको फॉर्मूले के हिसाब से निकालना है कि आपको आपके मेजरमेंट में कितना आगे बढ़ाना है, तो ये हमारे हिप राउंड का तीसरा भाग होगा, यानी कि आपका जितना भी हिप राउंड है आप उसको तीन से डिवाइड करें और जितना भी आएगा उसको यहाँ कोने से आप मेजर करेंगे। देखिए वहाँ साइड से, ओपन वाली साइड से हमें मेजर करना है। तो मेरे मेजरमेंट में हिप राउंड है 36 इंच, उसको तीन से डिवाइड किया तो है बारह इंच। तो देखिए इस तरह से ओपन वाली साइड से मैं यहाँ पर बारह इंच पे निशान लगाऊंगी। ये मेरा मेजरमेंट है जो कि 12 इंच पे आया है। अगर आपको थोड़ा बड़े साइज का बनाना है और आपका हिप राउंड डिवाइड करने के बाद 13 इंच आया, 13 इंच या फिर 13.5, तो उस हिसाब से आप यहाँ पे 13 इंच का डिस्टेंस लें और निशान लगा लें। तो मेरे उसमें जो ये आया है ये फॉर्मूले के हिसाब से भी एग्जैक्ट आया है, दो इंच का ही मेरा यहाँ पर बढ़ना था तो ये उतना ही आया है। तो आप अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग इसको बढ़ा लें। अब यहाँ पर हमें हल्का सा घुमाव देते हुए क्रॉच का कर्व बना लेना है। तो ये क्रॉच का कर्व बन गया है। अब हमें इसी हिस्से को मेजर करना है। तो देखिए ये 12 इंच का था मेरे उसमें, तो इसका बिल्कुल मिड पॉइंट हम लेंगे, यानी कि हम यहाँ पर 6 इंच पे निशान लगाएंगे बिल्कुल सेंटर पे। तो इस तरह से मैंने सेंटर पे निशान लगाया। आप चाहो तो इसको इस तरह से आप इंच टेप यहाँ पे रखें और बिल्कुल सेंटर से इस तरह से फोल्ड कर दें इंच टेप को, तो जितना भी आएगा उतना हमें नीचे पे भी निशान लगाना है। देखिए बॉटम में भी बिल्कुल छः इंच पे यानी कि सेंटर पे मैंने निशान लगा लिया है और इन दोनों पॉइंट्स को अब हमें स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब हमें एंकल राउंड या फिर मोहरी के लिए निशान लगाना है। तो जितना भी एंकल राउंड आपका मेजरमेंट के टाइम पे आया था आप उसको चार से डिवाइड कर दें और जितना भी आएगा उसको लाइन की दोनों तरफ पे हमें निशान लगा लेना है, जितना भी आएगा। जैसे कि मेरे मेजरमेंट में एंकल राउंड था 10.5 इंच का, उसको चार से मैंने डिवाइड किया तो आया 2.6। देखिए लाइन की एक तरफ पे भी मैं 2.6 इंच पे निशान लगा रही हूँ और लाइन की दूसरी तरफ पे भी 2.6 इंच पे निशान लगाना है। तो देखिए लाइन की एक तरफ पे 2.6 और दूसरी तरफ पे भी 2.6 पे मैंने निशान लगाया। अब हमें यहाँ पर घुटने के लिए निशान लगाना है। तो घुटने का निशान हमारा जो हमारी पैंट की लेंथ थी उसके बिल्कुल सेंटर पे लगेगा। तो देखिए यहाँ पर से हमारी जो पैंट की लेंथ थी वो 34 इंच की थी। ध्यान दीजिएगा कि मार्जिन को मैंने इंक्लूड नहीं किया है। तो जितनी भी आपकी लेंथ होगी आप उसका बिल्कुल मिड पॉइंट पे निशान लगाएं। तो मैं इंच टेप को इस तरह से सेंटर से फोल्ड कर रही हूँ 34 इंच तक और जितना भी आया इसके सेंटर पे एक निशान लगा ले रही हूँ, यानी कि 34 इंच का जो सेंटर आया है वो आया है 17 इंच पे, यानी कि 17 इंच पे। अब हमें एक निशान और लगाना है जो कि घुटने और नीचे बॉटम एंकल राउंड के बीच का होगा। देखिए इसको मेजर करेंगे तो 17 इंच आया, इसको बिल्कुल सेंटर से मैंने फोल्ड किया इंच टेप को और यहाँ पर इसके भी बिल्कुल बीचों बीच एक निशान लगा लिया।
अब हमें यहाँ पर नी राउंड यानी कि घुटने के लिए निशान लगाना है। तो जितने भी आपके घुटने की गोलाई आई थी आप उसको चार से डिवाइड कर दें और जितना भी आएगा उसको हमें लाइन की दोनों तरफ पे निशान लगा लेना है। जैसे कि मेरे मेजरमेंट में घुटने की गोलाई जो आई थी वो थी सिक्सटीन इंच की, तो उसको मैंने चार से डिवाइड किया तो आया फोर इंच। तो लाइन की दोनों तरफ चार चार इंच पे मैं निशान लगा ले रही हूँ, लाइन की एक तरफ भी चार और दूसरी तरफ पे भी चार। तो इस तरह से हमें इसका मेजरमेंट लेना है। अब हमें इस पॉइंट के लिए निशान लगाना है। तो जितना भी आपने घुटने का मेजरमेंट लिया था लाइन की एक साइड वाला, उससे एक इंच का कम हमें इसको लेना है। तो घुटने में हमने चार इंच पे निशान लगाया था, तो यहाँ पर हम इसमें तीन इंच पे निशान लगाएंगे। तो लाइन के दोनों तरफ पे तीन तीन इंच पे निशान लगाना है, तो टोटल ये छह इंच का हो जाएगा। और ये घुटने वाला आठ इंच का और ये छह इंच का। अब हमें क्या करना है, इन सभी पॉइंट्स को हमें मिलाते हुए ज्वाइन कर देना है। तो देखिए एंकल राउंड वाले को मैं इस पॉइंट पे ज्वाइन कर रही हूँ और फिर इस पॉइंट को हमें घुटने वाले पॉइंट पे ज्वाइन करना है और फिर इसको आसन में ज्वाइन कर देना, हल्का सा घुमाव देते हुए। तो ये देखिए इन पॉइंट्स को मैंने सभी को ज्वाइन कर दिया है। अब सेम इसी तरह से दूसरे वाली साइड को भी ज्वाइन करना है। तो इसको कहाँ ज्वाइन करना है ये मैं आपको बता देती हूँ। तो देखिए जितना आसन हमने लिया था, ये देखिए आसन ग्यारह इंच का है, तो सेम इसी तरह से ग्यारह इंच पे मैं एक निशान लगा ले रही हूँ। अब हमें इन सभी पॉइंट्स को ज्वाइन करना है। तो हल्का सा हल्का हल्का सा घुमाव देते हुए आप इसको ज्वाइन करें। आप चाहो तो घुमाव देने के लिए स्केल का भी यूज कर सकते हैं। अब ये जो नीचे वाला हिस्सा है इसको मैं हल्का सा बाहर को लाइन खींचते हुए इसको ज्वाइन कर दे रही हूँ, जो डबल फोल्ड करने के लिए कपड़ा मैंने लिया था उसको। यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको दिखा देती हूँ कि मैंने कौन सा मेजरमेंट कहाँ पर लिया है। फ्रंट पार्ट की मार्किंग पूरी हो चुकी है। अब सेम इसी मार्किंग के ऊपर हमें इसको कट कर लेना है, कोई मार्जिन नहीं लेना है, बिना मार्जिन लिए मार्किंग के ऊपर ही हमें इसको कट करना है। तो देखिए फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है और फ्रंट के दो पार्ट्स हमारे यहाँ पे बन के तैयार हुए हैं। अब मैं बैक पार्ट की कटिंग करूंगी, तो उसके लिए मैं यहाँ पे बचा हुआ कपड़ा ले रही हूँ और बैक पार्ट की कटिंग के लिए मैं यहाँ पर जो मेरा साइड में फ्रंट पार्ट कटने के बाद थोड़ा सा कपड़ा बच गया था इसको यूज करूंगी। अगर आपके उसमें ये कपड़ा नहीं बच रहा है तो आपको नॉर्मली जैसे हमने फ्रंट पार्ट के लिए कपड़ा लिया था उसी तरह से लेना है। तो फ्रंट पार्ट को मेन कपड़े के ऊपर रखना है, ओपन वाली साइड ओपन वाली साइड को होनी चाहिए और जैसे हमने फ्रंट पार्ट कट किया था वैसे ही हम इसको कपड़े को प्लेस करेंगे। लेकिन मेरे उसमें साइड में थोड़ा सा कपड़ा बच गया है तो मैं इसको भी यूज़ कर रही हूँ। तो इसको यूज़ करने के लिए पहले मैं कपड़े को थोड़ा सा अपनी ओर को टर्न कर देती हूँ। अब इसके ऊपर हमें अपना फ्रंट का पार्ट रख लेना है और यहाँ पर मेरे उसमें ओपन वाली साइड की ओर को यहाँ कपड़े की फोल्डेड वाली साइड आ गई है। अब इसमें जो फ्रंट वाले पार्ट के लेग्स वाला हिस्सा था, पाँव वाला, वो मैंने नीचे पे जो बचा हुआ कपड़ा था उसकी तरफ पे रख दिया है। देखिए बचे हुए कपड़े की ओर को मैंने लेग वाला पार्ट रखा है ताकि हमारा कम से कम कपड़ा वेस्ट हो। तो अब मैं आपको यहाँ पर जूम करके दिखा देती हूँ बाकी मार्किंग के लिए।
तो हमारा जो बैक वाला पार्ट कटेगा वो फ्रंट से थोड़ा सा बड़ा कटेगा। तो जितना भी आपने आसन का ये क्रॉच कर्व के लिए निशान लगाया था उतना ही हमें इसके आगे को एक्स्ट्रा और बढ़ाना है। अगर आपका ये मेजरमेंट दो इंच का है, जैसे कि मेरे उसमें दो इंच है, तो मैं दो इंच आगे बढ़ाऊंगी। अगर आपका ये मेजरमेंट ढाई इंच का है तो आप आगे ढाई इंच का बढ़ाएंगे इस तरह से। मेरे उसमें दो इंच का था तो मैं आगे पे भी दो इंच का ही कपड़ा एक्स्ट्रा बढ़ाऊंगी। तो दो इंच पे मैंने निशान लगाया और इसको स्ट्रेट ज्वाइन कर दिया। अब जितना हमने ये बढ़ाया है उतना ही हम यहाँ पर ऊपर पे भी बढ़ाएंगे। तो दो इंच पे ही मैं यहाँ ऊपर साइड पे भी निशान लगा रही हूँ। अब इस निशान को हमें नीचे को स्ट्रेट ज्वाइन कर देना है। देखिए तो ये स्ट्रेट मैंने इसको ज्वाइन कर दिया है। अब यहाँ पर हम क्रॉच का कर्व बना लेंगे जैसे हमने पहले बनाया था। और ये जो ऊपर वाली लाइन है इसको मैं यहाँ पर स्ट्रेट ऐसे ज्वाइन कर दे रही हूँ साइड में। ये जो आसन वाली साइड है इसको हमें थोड़ा सा ऊपर को बढ़ाना है, और क्योंकि बैक वाला पार्ट थोड़ा बड़ा होता है ताकि जब हम बैठें तो हमारी पैंट नीचे को खिसक ना जाए, इसलिए बैक वाले पार्ट को हमें आसन की तरफ से ऊपर को थोड़ा सा बढ़ाना है। यहाँ वाली साइड को नहीं बढ़ाना है, ये साइड कोने से मिली हुई होनी चाहिए। जो भी हम एक्स्ट्रा कपड़ा बढ़ाएंगे वो हम यहाँ आसन वाली तरफ से बढ़ाएंगे। इतना हमने यहाँ पर आसन एक्स्ट्रा बढ़ाया था यानी कि दो इंच का, उतना ही सेम हम यहाँ ऊपर को भी बढ़ाएंगे। तो मैं मेरे उसमें ये दो इंच का था तो मैं दो इंच बढ़ा रही हूँ। आपके उसमें अगर ये ढाई इंच का आ रहा है तो आप इसको ढाई इंच ऊपर बढ़ाएंगे। तो मैं यहाँ पर दो इंच पे निशान लगा के इसको आसन में मिला दे रही हूँ। अब हमें इस पॉइंट को यहाँ साइड में ज्वाइन कर देना है। देखिए जहाँ पर तक हमारा फ्रंट पार्ट है, फ्रंट पार्ट का जो बेल्ट का हिस्सा था वहां पर तक हमें इसको स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन करना है। तो देखिए इस तरह से हमें यहाँ पे इसको टेढ़े में ज्वाइन करना है कोने पे। अब मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ मैंने कहाँ पे क्या बढ़ाया। जितना हमारा आसन है उतना ही हमें आगे को भी बढ़ाना है और उतना ही हमें यहाँ साइड में बढ़ाना है और ऊपर पे भी बढ़ाना है। तो ये सभी मार्जिन मेरे दो दो इंच के बढ़े हुए हैं। आपके उसमें ढाई इंच है तो ये सभी को आप ढाई ढाई इंच बढ़ाएंगे। आसन वाले पार्ट की मार्किंग पूरी होने के बाद अब हम इसके बॉटम में कपड़ा बढ़ाएंगे। अब हमें जो कपड़ा बढ़ाना है वो आसन की तरफ से बढ़ाना है। तो यहाँ पर जो भी कपड़ा बढ़ेगा वो सिर्फ आसन की तरफ से ही बढ़ेगा, दूसरी तरफ से कभी नहीं बढ़ेगा। तो यहाँ से हमें आसन की तरफ से कपड़ा को एक्स्ट्रा बढ़ाना है। अब यहाँ साइड में हमें दो इंच का कपड़ा बढ़ाना है। चाहे आपका कोई भी मेजरमेंट हो, चाहे आप लार्ज साइज का बना रहे हो या स्मॉल साइज का बना रहे हो, साइड में सिर्फ दो इंच का ही कपड़ा हमें बढ़ाना होता है। तो मैं यहाँ पर दो इंच का कपड़ा एक्स्ट्रा बढ़ा रही हूँ। तो अब हमें पूरे आसन वाली तरफ पे दो दो इंच पे एक निशान लगाना है। अब सभी पॉइंट्स को मिलाते हुए हमें आसन में ज्वाइन कर देना है, बैक वाले आसन में ज्वाइन करना है। जो बॉटम वाला हिस्सा है उसको मैं इस तरह से स्ट्रेट कर दे रही हूँ और ये जो यहाँ बॉटम वाला हिस्सा है इसमें हमें कोई मार्जिन नहीं लेना है क्योंकि दो इंच का मार्जिन हमने फोल्ड करने के लिए ले लिया था। अब हमें यहाँ जो साइड वाला पार्ट है इसको सेम एज it is इसको हमें मार्क कर लेना है। यहाँ पर हमें कोई भी कपड़ा एक्स्ट्रा नहीं बढ़ाना है।
तो ये बैक पार्ट की मार्किंग भी कंप्लीट हो चुकी है। अब फ्रंट वाले पार्ट को हम हटा देंगे और सेम इसी मार्किंग के ऊपर हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। अब बैक में यहाँ पर फोल्डेड वाली साइड आ गई है तो इसको कट करके हम यहाँ पर ओपन कर लेंगे। तो देखिए बैक के दो पार्ट्स हमारे बने हैं और सेम इसी तरह से फ्रंट के भी दो पार्ट्स हैं यहाँ पर। अब इतनी सब कटिंग के बाद दो मीटर से भी मेरा इतना कपड़ा बच गया है, आप देख सकते हैं। अगर आपको बड़े साइज का बनाना है, लेंथ ज़्यादा चाहिए तो आपका ज़्यादा कपड़ा नहीं बच पाएगा, लेकिन मैं स्मॉल साइज का बना रही हूँ तो मेरा इतना कपड़ा बच गया है। अब मैं इसकी पॉकेट की कटिंग करूंगी। तो पॉकेट के लिए थोड़ा सा कपड़ा मेरा साइड से और निकला हुआ था ये, तो अब मैं इससे पॉकेट की कटिंग कर रही हूँ। तो देखिए पॉकेट के कपड़े को मैंने इस तरह से यहाँ पे फोल्ड करके रखा हुआ है, ये फोल्डेड साइड है। अब ये जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ से अंदर को पॉकेट की विड्थ के लिए निशान लगाना है। तो सात इंच पे पॉकेट के विड्थ के लिए आप निशान लगाएं और ये जो विड्थ है ये सभी मेजरमेंट के लिए सेम ही रहेगी। अब यहाँ से नीचे को हमें पॉकेट की लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो पॉकेट की लेंथ मैं यहाँ पर 11 इंच की रख रही हूँ और 11 इंच पे एक निशान लगाना है और इसको ऊपर पे स्ट्रेट लाइन से हमें ज्वाइन कर देना है। इसको ज्वाइन करने के बाद हमें इसको यहाँ फोल्डेड वाले कोने पे भी स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब ये जो कोना आया हुआ है यहाँ पर ओपन साइड वाले में जो कोना है इसको हमें हल्का सा घुमाव देते हुए ज्वाइन कर देना है। देखिए अब सेम इसी मार्किंग के ऊपर हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। सेम इसी तरह से आप दूसरी पॉकेट भी कट कर सकते हैं और ये पैंट की कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। और इसकी स्टिचिंग की वीडियो अगर आपको देखनी है तो मैं इसको कुछ दिनों में अपलोड कर दूंगी और उसके लिंक जैसे ही वीडियो अपलोड होगी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी।